नमस्षार मैं भीशीक माथोर और आप देख रहे हैं पंचाब केसरी अब वक्त हो चला है आपको दिन की बड़ी पचास खबरे बताने का शपत से पहले पीम मोदी का बापू, अटल और शहीदों को नमन कारगिल युद लड़ने वाले मुहमद सनाउलला गोशित हुए विदेशी बेजे कई डिटेंशन केम करनाटक कॉंग्रेस में संकट बरकरार मीटिंग में नहीं आए बागी रोशन बेग समेट चार विदाये मोदी का शबत गरहन समारो, दिल्ली में सुरक्षा के कड़े इंतिजाम, दस हजार जवान तैनाद मध्य परदेश की इटेंडरिंग, घोटाले में एक और गिरफतार मोदी सरकार के सामने आई नई चुनोती देश के आदे हिस्से में सुखा पढ़ने की आशंका शबत गरहन से पहले भाजपा में मेराथन बैठकोग का दोर जारी पीम मोदी ने राजनाद सिंग्से की मुलाकात अमिट्स शाह के बाद जेपी नड़ा हो सकते हैं भाजपाद दक्ष नेता चुनने के लिए एक जून को कॉंग्रेस संसजिये दल की बैठक कॉंग्रेस ने चुनावी हार पर चर्चा के लिए 31 माई को बुलाई विपक्षी पार्टियों की बैठक अरुन जेडिली ने पीम मोदी से कहा मेरी सेहत ठीक नहीं ना बनाए मंत्री पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर में चुनाव लणने की तैयारी में बीजेपी बनाया खास प्लान भारतिय विमानों के लिए अभी बंद ही रहेगा पाकिस्तान एयर बेस ममता को फिर लगा धटका टीमसी के कई विधायक और नेता भाजपा में शामिल पियम मोदी के शबत गरहन में शामिल होने दिल्ली पहुँचे वी बी आईपी विदेशी मेहमान पियम मोदी के शबत गरहन से पहले सांसोदोने की मोदी की तारीफ परिवार समेथ पियम मोदी के शबत गरहन में शामिल होंगे उद्दब ठाकरे लोग सबस चुनाव में मिली हार के बाद राजनितिक डल गवा सकता है राश्टिय पार्टी का दर्जा NIA की टीम इश्टर बं धमाका मामले की जाच में सयोग के लिए पहुँची शिरेलंका शपत लेने के बाद पहली विदेश यात्रा में ही पीम मोधी को मिलेगा सम्मान मालधीप की सांसत को करेंगे संबोधित हार में भी संजीवनी डून रही दिल्ली कॉंग्रिस दिल्ली के गल्स हॉस्टल में सूरत जैसा हादसा लड़कियों ने कूत कर बचाई जान चीखे सुनकर तूटी निंदे दिल्ली में डीटीसी और कलस्टर स्कीम की बसों में लगेंगे पैनिक बटन छात्र की शट पर थूका फिर लूट लिए 20 अजार रागव चड़ा ने विधूरी के खिलाफ अपनी अरजिली वापस केजरिवाल ने चुनाव में हार के बताए दो कारण कहां हम बता नहीं पाई जनता वोट क्यों दे दिल्ली जल बोर्ड की बैठक में केजरिवाल सरकार ने लिए पाच बड़े फैसले कॉंग्रेस का नया फर्मान एक महीने तक टीवी डिबेट में नहीं शामिल होंगे प्रवक्ता चीफ आफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष होंगे वायु सेना प्रमुक बियस धनोवा गाज्याबाद में जिल्या प्रशाशन की बड़ी कारवाई अर्थला जील के किनारे काई मकानों को गिराया देश भर में गर्म हवाओं को कहर जारी हर्याना के राजदोर में डंपर ने आईटी आई चात्र को कुछला मोके पर ही दर्दनाक मौद पुलिस इंस्पेक्टर की सर्विस रिवोल्वर से चली गोली 17 साल की बेटी के पेट में लगी करनाल नेशनल हाईवे पर हादसा युवक की मौत ट्रक चालक फरार पानीपत रिन्यूवल प्रजेक्ट शुरू ओध्योगिक नगरी को 13 साल बाद मिला पानी नहीं रुक रहा आवैद घनन गुरू गराम में पत्थरों से भरी ट्राली पकड़ी गुर्दासपूर लोकसवा चुनाव परिणाम ने अकाली भाजबा गटबंदन में पैदा की खठास चंडिगड उन्यूवर्सिटी के दो कश्मीरी चात्रों ने फेस्बुक पर आदंकी मुसका किया गुनगान बारा बंकी में जहरीली शराब से अब तक 23 लोगों की मौत, 4 औरोपी गिरफतार योगी राज में शुरक्षित नहीं बेटिया, टूशन पढ़कर लौट रही छात्रा से इरिक्षा चालकने की अशलीन हरकत उरी और बाला के बाद यामी गोतम का नया दाव हाथ लगी बड़ी फिल्म केटरिना कैफ ने कराया फोटो शूट, मैसी लुक के साथ तस्वीरों में दिखी बोलनेस अभिशेक और रानी की जोडी बंटी और बबली के सीक्वल में नज़र आईगी, जल्ज शुरू होगी शूटी वर्ल्ड कप 2019 में आज वर्ल्ड कप का ओपनिंग मैच इंगलेंड अफरीका में होगी टककर क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का रंगा-रंग आगाज, क्विन एलिजबेट से मिले कोली समेच सभी कप्तान PCB ने फिर किया प्रयास अब श्रिलंका को पाकिस्तान में मैच खेलने का दियाने होता पेट्रोल और डीजल की कीमत में फिर आई कमी, पेट्रोल और डीजल में 6 पैसे की गिरावट प्रत्यारपन मामले में ब्रिटेन की आदालत में पेश होगा भगोडा निरव मोदी पाकिस्तान में जैश के खिलाफ कार रेवाई छे आतंकी गिरफतार तो ये थी आज की 50 बड़ी खबरें और बाकि दिन भर की बड़ी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें पंजाबकेसरी.com के साथ ताकि पलपल की खबरों के अपडेट्स आपको मिलते रही